Hello friends, my name is Satish Kumar and you are watching Tech Fiction YouTube channel. दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं evm के बारे में, electronic voting machine. इस video में मैं आपको बताऊंगा कि जो evm machine है वो हैक कैसे होती है। मैं हैक करना नहीं बताऊंगा कि हैक हो सकती है फिर नहीं हो सकती है, अगर हैक होती है तो कैसे होती है, और कुछ मिथ्स हैं लोगों के मन में जो कि मैं क्लियर करूंगा इस वीडियो के अंदर। और ये वीडियो कोई पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ या फिर किसी के साथ में नहीं होने वाला, मैं कोई पॉलिटिकल मुद्दा यहाँ पे नहीं लेने वाला। मैं टेक्निकली बात करूंगा इस मशीन के बारे में कि ये जो मशीन है इसको कैसे हैक किया जा सकता है। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, सबसे पहले हम बात करते हैं evm machine के बारे में। वैसे मैं आपको बता दूं कि मैं evm machine के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं। काफ़ी दिनों पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि evm machine कैसे काम करती है और किस तरीके का इसका जो पूरा स्ट्रक्चर होता है, अंदर का जो हार्डवेयर होता है, सॉफ्टवेयर होता है, वो कैसे काम करता है। तो आपको वो जो लिंक है ऊपर आई बटन में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो प्लीज़ आप उस वीडियो को देख सकते हैं अगर आप evm machine के बारे में अच्छे से नहीं जानते हैं, जिसके अंदर मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है कि evm machine क्या होती है। लेकिन इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे hacking के बारे में। यहाँ पे एक वीडियो जो कि फेसबुक पे, यूट्यूब पे काफ़ी दिनों पहले से ही एक वीडियो वायरल चल रहा है, समथिंग आधे घंटे का वो वीडियो है जिसके अंदर लाइव evm machine को हैक करके दिखाया जा रहा है। वो वीडियो शायद आपके सामने भी आया होगा, तो पहले वीडियो क्लिप देख लीजिए, उसके बाद में इसके बारे में बात करते हैं।
क्या आ रहा है?
BJP टेन,
BJP दस, congress एक, बीएसपी दो, आप छह, एस पी दो।
congress एक,
उलट गया ना, BJP बीएसपी का उलट गया।
यानी कि बीएसपी के जो बीएसपी के जो सारे वोट हैं, उस वोट में कितने वोट? नौ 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 आठ वोट, आठ वोट यहाँ शिफ्ट हो गए।
आठ वोट।
evm जब दोबारा चालू हुआ, रिजल्ट के लिए खोला गया इसको, तो ये बीएसपी को जो वोट मिले थे, बीएसपी को जो दस वोट मिले थे वो वोट ऊपर आ गए, और BJP को जो दो वोट मिले थे वो अब हो गए दस, ये दस हो गए।
एक बार आप evm को सब कैमरा मोबाइल के पास लेके दिखा दीजिए। हाँ, evm को evm को दिखाइए जो अभी, हाँ वो वो दिखा रहा हूँ सर, evm evm ही दिखा रहे हैं हम लोग। ये देखिए, जब evm खुला है तो वीवीपैट में ए, एक सेकंड सर, एक सेकंड इधर रखिए सर, हाँ और थोड़ा क्लोज लाइए।
एक मिनट, इधर इधर सामने सामने कीजिए और क्लोज।
ये देखिए, जब वोटिंग हुई थी, वीवीपैट का पहले रिजल्ट दिखा दे रहे हैं।
ये भी पैट करिए।
वीवीपैट का रिजल्ट है BJP दो, I N C एक, बीएसपी दस, आप छह, सपा दो।
वैसे जो वीडियो है ये काफ़ी बड़ा वीडियो, आधे घंटे के आसपास का वीडियो है, लेकिन मैं पूरा नहीं दिखा सकता, मैंने छोटा सा पार्ट कट करके दिखाया है। <clears throat> और इसके अंदर ये दावा किया जा रहा है कि evm machine को यहाँ पे हैक किया जा रहा है। मुझे समझ में नहीं आता कौन ऐसे लोग हैं जो इस वीडियो पे विश्वास कर रहे हैं। थोड़ा बहुत अगर उनको टेक्नोलॉजी के बारे में नॉलेज होता तो ये वीडियो पूरी तरीके से फेक है। सबसे पहली चीज़ तो इसके अंदर evm machine है ही नहीं। यहाँ पे यूज की जा रही है एक छोटा सा बोर्ड जिसका नाम है रेस्पबेरी पाई। रेस्पबेरी पाई एक ऐसा एक छोटा सा कंप्यूटर या फिर एक ऐसा बोर्ड होता है जिसको आप प्रोग्राम कर सकते हो एज ए आप कंप्यूटर की तरह, पोर्टेबल कंप्यूटर की तरह उसको यूज कर सकते हो, जो कि hacking के अंदर और जो ऐसे <clears throat> आई ओ टी वाले काम होते हैं उसके अंदर सबसे ज़्यादा इस बोर्ड का यूज किया जाता है। तो तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये का आपको इंटरनेट के ऊपर मिल जाएगा। एक ये बोर्ड है जिसका नाम है रेस्पबेरी पाई। भी कौन सा रेस्पबेरी पाई टू थ्री कौन सा भी हो सकता है, जो हैकर हैं, जो cyber security expert है वो ऑलरेडी जानते हैं। यहाँ पे उसके साथ में एक अटैच किया गया है यहाँ पे एक डिस्प्ले, क्योंकि जो बोर्ड आता है इसके साथ में कोई डिस्प्ले नहीं आती, इसको आपको ऑन करने के लिए आपको साथ में अलग से डिस्प्ले लेनी पड़ती है या फिर किसी तरीके से वायरलेसली इसको कनेक्ट करना पड़ता है, और आप इसको क्या कर सकते हैं, प्रोग्राम कर सकते हैं। तो इसके अंदर एक छोटा सा प्रोग्राम डाला गया है। और ये साथ में एक चीज़ और देखना इस वीडियो के अंदर ध्यान से देखोगे, साथ में पावर बैंक भी है, यानी पावर बैंक से ही बोर्ड चल रहा है। रेस्पबेरी पाई पावर बैंक से या फिर चार्जर से ही चलाया जाता है, इसके अंदर बैटरी वगैरह नहीं लगती। तो ये एक evm कोई मशीन नहीं है, ये रेस्पबेरी पाई है और उसके अंदर खुद का एक प्रोग्राम यहाँ पे बनाया गया है। प्रोग्राम पाइथन में या सी में हो सकता है मेरे ख्याल से, जब तक जैसा कि मैं डिस्प्ले में देख पा रहा हूँ, मैंने वीडियो को ध्यान से देखा एनालिसिस किया, तो शायद सी के अंदर पाइथन में, जहाँ तक मेरे को लगता है पाइथन का एक ये प्रोग्राम है, एक स्क्रिप्ट है जिसको मोड रन किया जा रहा है इस वीडियो के अंदर, इस रेस्पबेरी पाई के अंदर, और लोग इसको सच मान रहे हैं कि evm machine है, उसको यहाँ पे हैक किया जा रहा है। भाई ऐसे तो खुद का प्रोग्राम बना के कोई भी यहाँ पे प्रोग्राम बना के दिखा देगा कि चलो मैं डेमो दिखा रहा हूँ कि कैसे evm machine हैक होती है। भाई मैं खुद के सी, मैं खुद एक प्रोग्रामर हूँ, मैं सी में प्रोग्राम बना लूँगा, पाइथन में प्रोग्राम बना लूँगा, जावा में कोई प्रोग्राम बना लूँगा, या फिर कोई छोटा सा ऐप बना के आपको दिखा दूंगा, या फिर कोई भी एक छोटा सा उल्टा सीधा काम करके आपको दिखा दूंगा कि इस तरीके से evm machine हैक होती है। तो क्या आप उसको मान लोगे? और समझ में नहीं आ रहा, मैंने नीचे कमेंट पढ़े इस वीडियो के नीचे, पता नहीं सबने बोल रखा है कि evm machine बैन कर दो, evm machine हैक होती है, लाइव प्रूफ देख लो, अब तो मान जाओ। भाई वो evm machine नहीं है। जिन बेचारों को थोड़ी नॉलेज नहीं होती टेक्नोलॉजी के बारे में, वो ऐसे वीडियो के ऊपर विश्वास कर लेते हैं। ये बेवकूफ़ लोग, और वहां पे इतने सारे लोग बैठे, मुझे समझ में नहीं आ रहा सबके सब बेवकूफ़ हैं क्या। इस रेस्पबेरी पाई के वीडियो को वो एक evm machine का वीडियो मान रहे हैं, और वहां पे जो बैठे रिकॉर्ड करने वाले वो पता नहीं क्या प्लानिंग करके वीडियो बनाया गया है, मुझे समझ में नहीं आता। खैर इसके बारे में बात नहीं करते हैं, इसके ऊपर साइड में रखते हैं। इसकी रियलिटी मैंने आपको बता दी, इस वीडियो के बारे में जो डाउट थे। अब हम बात करते हैं रियल evm machine के बारे में कि रियल evm machine हैक कैसे होती है। देखिए ये जो मशीन है इसको हैक करने के दो ही तरीके हैं, मैं आपको रियलिटी बता रहा हूँ यहाँ पे। और सबसे पहली चीज़ मैंने ट्राई नहीं किया है, ये सिर्फ एक्सपर्ट की राय के आधार पे और जो टेक्निकल इंफॉर्मेशन है और किसी मशीन को हैक करना या फिर किसी हार्डवेयर को, सॉफ्टवेयर को कैसे हैक किया जाता है उसके आधार पे मैं आपको बता रहा हूं कि इस मशीन को हैक किया जा सकता है। जी हाँ, हैक किया जा सकता है, लेकिन लेकिन कैसे हैक होती है उसके बारे में बताता हूं। दो तरीके यहाँ पे इस evm machine को हैक करने के हैं। सबसे पहला जो तरीका है वो है इसकी डिस्प्ले को चेंज करना। इसके अंदर एक छोटी सी डिस्प्ले होती है जिसके ऊपर रिजल्ट शो होता है कि इसको कितने वोट मिले, वो सारे वोट वहाँ पे शो होते हैं।
तो डिस्प्ले के अंदर क्या होगा, डिस्प्ले जो है उसको प्रोग्राम कर दिया जाए, थोड़ा सा डिस्प्ले को चेंजेस कर दिया जाए और वहाँ पे सेट कर दिया जाए कि ये जो रिजल्ट है उस टाइम पे इसके अंदर क्या शो होगा। यानी कि डिस्प्ले और जो मेन बोर्ड होता है मशीन के बीच में, उसके बीच में जो कम्युनिकेशन होती है किसी वायर के थ्रू, वहाँ पे एक छोटा सा प्रोग्रामिंग चिप लगा दी जाए, या फिर जो आउटपुट निकलता है मशीन से, जो डेटा सेव है और जो ग्राफिकली यहाँ पे जो आउटपुट बनता है उस आउटपुट में थोड़ा सा चेंजेस कर दिया जाए, क्योंकि डिस्प्ले तो वही दिखाएगी जो उसके पास में भेजेंगे, तो उस आउटपुट में थोड़ा सा अगर चेंजेस कर दिया जाए तो इस मशीन को हैक किया जा सकता है। लेकिन इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है और ये इतना आसान नहीं है और किसी को भी नहीं पता कि इस मशीन के अंदर कौन सी डिस्प्ले यूज़ होती है, उसके अंदर कौन से ड्राइवर यूज किए जाते हैं, किस तरीके का इसका फर्मवेयर है, तो इनके बारे में किसी को नहीं पता। इसीलिए ये हैक करना पॉसिबल तो है, बट आम आदमी के लिए, फिर किसी भी एक्सपर्ट के लिए, cyber security एक्सपर्ट के लिए, हैकर्स के लिए इम्पॉसिबल है, क्योंकि उसके हाथ में इतनी देर के लिए EVM machine एक्सेस हो ही नहीं पाएगी। दूसरा तरीका यहाँ पे हैक करने का है वो है कि इसका जो फर्मवेयर है उसके अंदर थोड़ी चेंजेस कर दी जाए, लेकिन ये भी कुछ तरीके से पॉसिबल नहीं है। अब पॉसिबल यहाँ पे क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पे इसके अंदर जो चिप यूज की जाती है, जो E M M C memory chip यहाँ पे यूज की जाती है, वो चिप वो जो चिप है वो एक नॉन वोलाटाइल मेमोरी है। नॉन वोलाटाइल मेमोरी एक ऐसी मेमोरी होती है जिसके अंदर एक बार आप डेटा राइट कर देते हैं तो उसको फिर बाद में इरेज नहीं किया जा सकता। वॉशिंग मशीन हो गई या फिर दूसरे फ्रिज वगैरह हो गए, उसके अंदर छोटी छोटी एल ई डी होती हैं, उनके अंदर भी एक फर्मवेयर काम करता है। फर्मवेयर के बारे में नहीं जानते तो वीडियो बना रखा मैंने ऑलरेडी, आप चेक कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो उसके अंदर एक फर्मवेयर काम करता है और ये जो फर्मवेयर होता है इसी का काम होता है पूरा डिस्प्ले के ऊपर शो करवाना, वोटिंग को काउंट करना, रिकॉर्ड करना डेटा के अंदर। तो इस फर्मवेयर के अंदर कुछ चेंजेस नहीं किए जा सकते क्योंकि ये जो मेमोरी है ये एक बार राइट हो गया डेटा इसके अंदर, फिर बाद में इरेज नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसके अंदर एक बार अगर कोड राइट कर दिया, जो रोम के अंदर जो इंटरनल इसका जो ओ एस है आप जिसको बोल सकते हैं, फर्मवेयर बोल सकते हो, इसको एक बार फ्लैश कर दिया मेमोरी के अंदर तो फिर इसको वापस से रीफ्लैश नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पे कैसे हैक होगी? यहाँ पे हैक होने के लिए चाहिए दूसरी ई एम एम सी। दूसरी ई एम एम सी कैसे? बोर्ड के ऊपर जो ई एम एम सी चिप इसके अंदर लगी हुई है उस ई एम एम सी चिप को निकालो, फिर एक दूसरी ई एम एम सी चिप लो और उस चिप के अंदर जो इसका फर्मवेयर है, जो इसके लिए कंपेटेबल, इस बोर्ड के लिए कंपेटेबल फर्मवेयर, उस फर्मवेयर को डिजाइन करो अपने हिसाब से, उसके अंदर कोड के अंदर मॉडिफिकेशन कर दो कि वोट डालेंगे तो इतने परसेंट जो वोट हैं वो ऑटोमेटिकली इतने नंबर वाले बटन के ऊपर चले जाएंगे। ये बटन के हिसाब से काम करती है, इसको मशीन को नहीं पता कि कौन BJP है, कौन congress है, ठीक है ना, कौन आम आदमी पार्टी है। ये बटन के हिसाब से काम करती है कि फर्स्ट नंबर का जो आउटपुट है उससे ये उसका रिकॉर्ड यहाँ पे होगा, सेकंड नंबर का आउटपुट में यह है, तीसरे नंबर के आउटपुट में यह है, और उस आउटपुट के अंदर ही यहाँ पे आगे वो बटन के हिसाब से button number one, button number two, button number three के हिसाब से वहाँ पे जो पेपर होते हैं वो लगा दिए जाते हैं, जिससे हमको ये पता रहता है कि ये बटन BJP का है, ये बटन congress का है, और उसके हिसाब से मशीन भी डिसाइड करती है कि कितने नंबर बटन पे कितने ज़्यादा वोट मिले हैं। तो यहाँ पे वो जो चिप है उस चिप को अगर रिफ्लैश कर दिया जाए, रिफ्लैश तो हो ही नहीं सकती, उस चिप को बाहर निकाल के उसके अंदर फर्मवेयर फिर से राइट कर दिया जाए, उस फर्मवेयर के अंदर मॉडिफिकेशन करके, फर्मवेयर बना के खुद का मॉडिफिकेशन करके उसके अंदर राइट करके फिर से उस बोर्ड के ऊपर लगा दिया जाए, तो ये मशीन हैक हो सकती है। इन दो तरीकों के अलावा कोई दुनिया में ऐसा तरीका नहीं है कि इस मशीन को हैक किया जा सके। सिर्फ यही तरीके हैं evm मशीन को हैक करने के, बाकी कोई तरीका नहीं है। अब यहाँ पे कुछ दिनों पहले एक लंदन के एक हैकर ने बताया था कि ये मशीन हैक हो सकती है, और फिर बाद में लोगों ने शुरुआत वहीं से हुई थी, फिर बाद में कुछ पार्टियों ने इसको मुद्दा बना लिया कि evm मशीन हैक होने लग गई, हैक होने लगी। खैर मैं इसके ऊपर नहीं जाऊंगा, हैक होती या नहीं होती, मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं कह सकता, लेकिन ये evm को हैक करने के सिर्फ ये दो ही तरीके हैं। बाकी इसके अंदर कोई भी वायरलेस नेटवर्किंग इसके अंदर नहीं होती है, कोई ये कंप्यूटर से जुड़ी हुई नहीं होती है कि किसी प्रोग्राम के ज़रिए या फिर किसी बैकडोर के ज़रिए इसके अंदर कोई लूप होल निकाल सके, वो बैकडोर इसके अंदर काम करने लग जाए, फिर वायरलेसली इसको किसी कंप्यूटर से कनेक्ट कर लिया जाए और उससे हैक होने लग जाए। या किसी कंप्यूटर से भी नहीं जुड़ती है कि उस कंप्यूटर के अंदर वायरस डाल दिया जाए जिसकी वजह से मशीन हैक हो जाए, वायरस इसके अंदर चला जाए, कोई ऐसा तरीका नहीं है। और जो लोग मानते हैं evm हैक होती है चुनाव के अंदर, तो भाई ये दो तरीके हैं। अगर ये तरीके अगर चुनाव आयोग इतनी देर तक, इतने टाइम तक मशीन किसी के हाथ में सौंपता है तो शायद कुछ भी हो सकता है, कुछ कह नहीं सकते, लेकिन यही एक तरीके हैं जिनके जरिए evm मशीन हैक होती है। और जो वीडियो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था वो पूरी तरीके से फेक है, वो एक रास्पबेरी पाई का वीडियो है, तो प्लीज़ कृपया करके आप ऐसे किसी वीडियो पर विश्वास मत करें। अगर ऐसा कोई वीडियो बनता है तो वो लाइव थोड़ी होगा, मतलब दुनिया के सामने थोड़ी दिखाएंगे कि evm मशीन हैक हुई है वो ही है। तो फ्रेंड्स ये था evm मशीन hacking के बारे में। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि जो evm मशीन है वो कैसे हैक हो सकती है और hacking के पीछे क्या क्या टेक्निक इसके अंदर यूज की जा सकती है। वैसे मैं आपको बता दूं, मैं सपोर्ट नहीं करता हूं कोई भी एथिकल hacking वगैरह को लेके, कोई भी iligal hacking एक्टिविटी को लेके। मैं या फिर मेरा चैनल किसी भी iligal एक्टिविटी को सपोर्ट नहीं करता है। मैंने सिर्फ educational purpose के लिए यहाँ पे आपको बताया कि evm मशीन कैसे हैक होती है। I hope you like this video. अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको सभी अपने दोस्तों में शेयर करें, और जो लोग सोचते हैं कि evm मशीन हैक होती है नहीं होती है, उनके साथ उनको तो ये वीडियो ज़रूर दिखाएं, उनको थोड़ा समझ में आ जाएगा, टेक्नोलॉजी के बारे में भी थोड़ा सा पता चल जाएगा। चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी तरह के टेक्नोलॉजी वीडियो मैं अपने चैनल पे लाता रहता हूँ। सो फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thanks for watching guys, good bye.